डियर फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम Sushruta Samhita Sutrasthan छठे अध्याय के ऊपर कॉम्पिटिटिव एग्जाम में किस तरह से क्वेश्चन आ सकते हैं यह देखने वाले हैं। इससे पहले पहले पांच अध्याय के ऊपर तीन वीडियो बनाए हैं। अगर आपने वो वीडियो देखे नहीं है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ पर जाके वीडियोस को देख सकते हैं। तो आइए इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। First question is time taken in articulating any of the short vowels such as a etcetera is called as. लघु अक्षर उच्चारण मात्रा। लघु अक्षर वॉवेल्स को उच्चारण करने के लिए जितना समय लगता है उसको क्या कहते हैं? अक्षिनिमेष, वन काष्ठा, वन मुहूर्त, वन पक्ष। तो Sushruta Samhita छठे अध्याय में काल का वर्णन है और काल का आदित्य के गति विशेष से, आदित्य और चंद्रमा के गति विशेष से संवत्सर के प्रविभाग बताए गए और उसमें ये सब दिया हुआ है। तो उसके ऊपर एक क्वेश्चन है, तो आइए देखते हैं। तत्र लघु अक्षर उच्चारण मात्र अक्षिनिमेष। तो यहाँ पर लघु अक्षर उच्चारण के लिए जितना समय लगता है उसको अक्षिनिमेष कहा गया है। So A is the correct answer. और उसी तरह से पंचादश अक्षिनिमेषा, फिफ्टीन अक्षिनिमेष का एक काष्ठा, तीस काष्ठा का एक कला, बीस कला का एक मुहूर्त, तीस मुहूर्त का एक अहोरात्र, पंचादश अहोरात्र से एक पक्ष, दो पक्ष का एक मास, इस तरह से ये पूरा संवत्सर के प्रविभाग दिए हुए हैं। तो यहाँ पर लघु अक्षर लघु अक्षर उच्चारण मात्रा अक्षिनिमेष is the correct answer. So यहाँ पर इस तरह का चार्ट बना के रख सकते हैं। लघु अक्षर उच्चारण मात्रा अक्षिनिमेष, पंद्रह अक्षिनिमेष काष्ठा, तीस काष्ठा एक कला, बीस कला एक मुहूर्त, तीस मुहूर्त एक अहोरात्र, पंद्रह अहोरात्र एक पक्ष, दोन पक्ष का एक मास, दोन मास का एक ऋतु और षड ऋतु का एक संवत्सर। तो इस तरह से संवत्सर का प्रविभाग इस अध्याय में दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज वन कला is equal to ten काष्ठा, फिफ्टीन काष्ठा, ट्वेंटी काष्ठा, थर्टी काष्ठा। सो वन कला इज इक्वल टू त्रिंशत, तीस काष्ठा। D is the correct answer. So त्रिंशत काष्ठा कला, D is the correct answer. Next question is Madhu and Madhav, these two months constitute which of the following season? ऋतु शिशिर, वसंत, ग्रीष्म और वर्षा। तो यहाँ पर जो ऋतु के नाम है उनको पर्यायवाची शब्द से Sushruta Samhita में दिए हुए हैं, तो इसको याद करना जरूरी है। आइए श्लोक देखते हैं। तेषाम तप तपस्य शिशिर, तो शिशिर तप और तपस्य ये दो ऋतु से शिशिर बनता है। मधु और माधव से वसंत, सूची और शुक्र से ग्रीष्म, नभ और नभस्य वर्षा, ईशा और ऊर्जा शरद ऋतु, सह और सहस्य हेमंत ऋतु। तो ये नाम पर्यायवाची है, इसको याद करना जरूरी है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है। तो यहाँ पर मधु और माधव वसंत ऋतु, B is the correct answer. So ये पूरा चार्ट इस तरह से बना के रखिए और उसके सिनोनिम्स डल्लन टीका में दिए हुए, जैसे तप और तपस्या का माल और फाल्गुन है, वो Sushruta Samhita में फिर से आएंगे तो इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। तो ये टीका का छोड़ के आप Sushruta Samhita मूल श्लोक में जो दिया हुआ है उसी को याद रखिए। तो यहाँ पर मास और ऋतु के नाम, कौन से दो मास से कौन सा ऋतु बनता है ये याद करना जरूरी है। जैसे सह सहस्य हेमंत, सूची शुक्र ग्रीष्म। नेक्स्ट क्वेश्चन इज सह and सहस्य this two months constitute which of the following season. तो ये हमने अभी देखा सह सहस्यो हेमंत, so D is the correct answer, सह सहस्यो हेमंत।
नेक्स्ट क्वेश्चन इज मधुर अम्ल लवण रस become strong and dominant in which of the following season. So दो अयन है, उत्तरायण और दक्षिणायन। दक्षिणायन में मधुर अम्ल लवण डोमिनेंट बनते, बलवान बनते, और उत्तरायण में कटु तिक्त कषाय। तो यहाँ पर मधुर अम्ल लवण स्ट्रांग और डोमिनेंट होते हैं उत्तरायण, और उत्तरायण के जो ऋतु है वो है वर्षा, शरद और हेमंत। सो दक्षिणायन, सॉरी दक्षिणायन के ऋतु है वर्षा, शरद और हेमंत। सो दक्षिणायन में मधुर अम्ल लवण डोमिनेंट रहते, वो बलवान बनते हैं और बलवान होने के कारण सर्व प्राणी का बल भी वर्धित होता है। तो यहाँ पर मधुर अम्ल लवण दक्षिणायन का ऋतु है वर्षा, शरद और हेमंत। तो हेमंत ऋतु है जिसमें मधुर अम्ल लवण रस बलवान बनते हैं। So A is the correct answer. Next question is तिक्त कषायन कटु रस become strong and dominant in which of the following season. So उत्तरायण में ये रस बलवान होते हैं और उत्तरायण के ऋतु है शिशिर, वसंत और ग्रीष्म। सो यहाँ पर शिशिर ऋतु जो है वो उत्तरायण का ऋतु है, बाकी दक्षिणायन के। So B is the correct answer. Next question is in Sushruta Samhita for the purpose of describing the accumulation, excitation and pacification of the bodily humours such as Vata etcetera, which of the following Ritu is excluded? So दोष, चय, प्रकोप और प्रशम को ध्यान में रखते हुए कौन से ऋतु बताए गए और उसमें से कौन सा ऋतु को निकाल दिया गया। तो दो उसमें दिया हुआ है, एक तो रस के बलवान के हिसाब से उसको मध्य नज़र रखते हुए, और दूसरा जो है ये दोषों का चय प्रकोप प्रशम के हिसाब से, तो शिशिर आदि ऋतु जो बताए गए। तो यहाँ पर देख सकते हैं वर्षा, शरद, हेमंत, वसंत, ग्रीष्म और प्रावृट, ये षड ऋतु है दोषोपचय प्रकोप और उपशम निमित्तम। तो वर्षादि ऋतु है, उसमें से प्रावृट को इंक्लूड किया गया है, शिशिर को एक्सक्लूड किया है। तो शिशिर की जगह पे प्रावृट को इंक्लूड किया गया है, तो यहाँ पर एक्सक्लूड किया हुआ है। So B is the correct answer. So प्रावृट ऐड किया हुआ है। Next question is प्रावृट includes which of the following months. तो ये पूरा श्लोक दिया हुआ है, कौन से ऋतु का, ऋतु में कौन से दो मंथ आते हैं, तो ये याद रखना जरूर। सो भाद्रपद, अश्विन, वर्षा, कार्तिक, मार्गशीर्ष, शरद, पौष और माघ से हेमंत, फाल्गुन, चैत्र, वसंत, वैशाख, ज्येष्ठ, ग्रीष्म और आषाढ़, श्रावण से प्रावृट। सो यहाँ पर प्रावृट ऋतु आषाढ़ और श्रावण। So D is the correct answer. So ये पूरा चार्ट इस तरह से बना के इसको याद करना जरूरी है। ढल्लन टीका से ये थोड़ा अलग डिस्क्रिप्शन है, लेकिन मूल श्लोक में जो दिया हुआ है उसको याद करिए, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं। चय प्रकोप प्रशम ऑफ वात दोष occurs in which of the following season. So चय प्रकोप प्रशम वायुर ग्रीष्मादिषु त्रिषु, ग्रीष्म, प्रावृट और शरद। C is the correct answer. So Varsha shar Hemant ग्रीष्मेषु संचितानां दोषाणां शरद वसंत प्रावृटसु च प्रकुपितानां निर्हरणं कर्तव्यम। तो यहाँ पर वात दोष का पूछा है, सो ग्रीष्म, प्रावृट और शरद क्रम से चय प्रकोप प्रशम होता है।
C is the correct answer. तो इस तरह से ये चार्ट है। सो वात दोष का चय प्रकोप प्रशम, ग्रीष्म प्रवृट शरद, पित्त का वर्षा शरद हेमंत, कफ का हेमंत वसंत ग्रीष्म। नेक्स्ट क्वेश्चन इज पूर्वान्ने डैश लिंगम, पूर्वान्ने ग्रीष्मस्य वसंतस्य शारदस्य प्रौढ़। अब ये पूरे दिन के कौन सा समय में कौन से ऋतु के लक्षण दिखाई देते हैं, इसका श्लोक सुश्रुत संहिता में छठे चैप्टर में है, इसके ऊपर क्वेश्चन आ सकते हैं। सो पूर्वान्य वसंतस्य लिंगम, मध्यान्ह ग्रीष्मस्य अपराह्ने प्रौढ़, प्रदोष वार्षिक वर्षा ऋतु, शारद अर्धरात्र में शरद ऋतु, प्रत्यूष में हेमंत ऋतु, इस तरह से वो पूरे लक्षण दिखाई देते हैं। ये पूरा याद करना जरूरी है। सो यहाँ पर पूर्वान्य वसंत लिंगम, B is the correct answer. So ये पूरा दोष कौन से दिन के विभाग से कौन से ऋतु के लक्षण दिखाई देते हैं और उसमें कौन से दोष का चय प्रकोप प्रशम, ये पूरा चार्ट बना के रखिए और इसको याद करिए। So thank you very much friends, I hope so this video will be helpful for you. We will meet in the next video. Thank you once again.